KYC block होने का तीन रीज़न है। पहला, आईडी का डॉक्यूमेंट और rummy circle का अकाउंट का डॉक्यूमेंट सेम नहीं है, इसलिए ब्लॉक हो सकता है। इसका सोल्यूशन भी बताएंगे। और दूसरा, एक आईडी दो अकाउंट पे यूज किए हो इसलिए ब्लॉक हो गया, इसका भी सोल्यूशन बताएंगे। और तीसरा, सब कुछ सही होने के बाद फिर भी केवाईसी वेरीफाई नहीं हुआ, पेंडिंग हुआ है। इन तीनों का सोल्यूशन एक एक करके बताता हूँ। मान लो किसी एक rummy circle अकाउंट में जो डिटेल्स दिए हो वो डिटेल्स आईडी में नहीं है, मतलब आधार कार्ड वोटर कार्ड में नहीं है, इसलिए तुमको एडिट करना पड़ेगा। एडिट करके जहाँ डेट ऑफ बर्थ नहीं है वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ एडिट करके बैठाना पड़ेगा, जहाँ पे एड्रेस नहीं है वहाँ पे एड्रेस बैठाना पड़ेगा। कुछ कुछ आधार कार्ड में तो क्यूआर कोड नहीं होता है, वहाँ पे एडिट करके क्यूआर कोड बैठाना पड़ेगा। इसके बाद तुम्हारा और ब्लॉक नहीं होगा। इसके बाद आते हैं, दो अकाउंट में एक आईडी नहीं दे सकते, ब्लॉक हो जाएगा। इसके लिए जिस आदमी का डॉक्यूमेंट्स अकाउंट में है उसी आदमी का किसी और आईडी कार्ड ट्राई करो, जैसे वोटर कार्ड, आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, तुम्हारा अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। मान लो तुम्हारा अकाउंट ब्लॉक हो चुका है, इसके लिए तुमको rummy circle का कॉन्टैक्ट आस में जाना पड़ेगा, वहाँ पे ईमेल करना पड़ेगा। सिर्फ इतना लिखना पड़ेगा, I provide wrong ID so please sir give me chance to re-KYC. सिर्फ इतना लिखने से तुमको दोबारा केवाईसी करने का मौका मिल जाएगा। उसके बाद तुम एडिट करके सही सही डालना, तुम्हारा केवाईसी हो जाएगा। तीसरा रीज़न है, सब कुछ सही है, आधार कार्ड और डॉक्यूमेंट्स का आईडी सब कुछ सही है, लेकिन केवाईसी वेरीफाई नहीं हुआ, पेंडिंग में है। इसके लिए तुमको कॉन्टैक्ट अस से तुमको ईमेल पर करना पड़ेगा। ईमेल में सिर्फ इतना बताना पड़ेगा कि I provide my genuine documents, please sir verify my KYC. इतना लिखने से ही चार से पाँच मिनट के अंदर वेरीफाई हो जाएगा। और किसी और कारण से तुम्हारा अकाउंट बैंड हुआ है, सस्पेंड हुआ है, इसके लिए तुम ये वीडियो देख सकते हो, तुमको सोल्यूशन मिल जाएगा।